दोस्तों, इस कहानी में हम एक ऐसे 50 साल के आदमी को देखेंगे, जिसे एक 25 साल की हेयर ड्रेसर से प्यार हो जाता है, जिसको पाने के लिए वो किस हद तक चला जाता है, देखेंगे आज की इस कहानी में। कहानी की शुरुआत होती है और हम एक 12 साल के बच्चे को देखते हैं, जिसका नाम अंटोनियो होता है, जो कि फ्रेंच डांस कर रहा होता है। अंटोनियो अपनी इस छोटी सी उम्र में एक हेयर ड्रेसर से प्यार कर बैठता है, जिसको देखने के लिए अक्सर वो उसकी दुकान के पास जाया करता था। वो लेडी अपने एरिया में काफ़ी फ़ेमस हेयर ड्रेसर थी, जहाँ पे काफ़ी सारे आदमी बस उसको देख के अपनी आँख को सेकने के लिए आया करते थे, जिसमें से एक अंटोनियो भी होता है, जो कि अक्सर उसकी दुकान पे हेयर कट करवाने के लिए जाया करता था और उसके वाटरमेलन को देखा करता था और दिन भर बस उसी लेडी के बारे में सोचा करता था। एक बार जब वो उस लेडी की शॉप पे जाता है तो वो देखता है कि उस लेडी की अचानक डेथ हो गई है, जिसके बाद अंटोनियो उसी को ही देख रहा होता है, जिसके बाद कहानी कुछ साल बाद दिखाई जाती है और हम देखते हैं कि अंटोनियो अब एक पचास साल का आदमी बन चुका है, जो कि अभी तक अनमैरिड है, क्योंकि आज तक उसे वो लेडी नहीं मिली थी जिनका नाम मिस मलेना होता है। और अंटोनियो आज भी हर रोज बस उसी को ही याद किया करता था। जहाँ अंटोनियो के एरिया में एक नई हेयर ड्रेसर की शॉप खुलती है, जहाँ पे अंटोनियो जाता है और उसे वहाँ पे एक बहुत ब्यूटीफुल लेडी दिखाई देती है, जो कि वहाँ की हेयर ड्रेसर होती है, जिसका नाम मिस सोफिया होता है। मिस सोफिया को देख के अंटोनियो को उसकी मिस मलीना याद आती है और वो जब जब सोफिया को देखता है, उसको मिस मलीना की ही याद आने लगती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि अंटोनियो अक्सर उस लेडी की शॉप में जाने लगता है, जहाँ पे वो अपना हर रोज हेयर केयर करवाता है और एक दिन मौका पाके वो उसे प्रपोज कर देता है, जहाँ पे मिस सोफिया पहले उसकी बातों को इग्नोर करती है, मगर अंटोनियो हार नहीं मानता और मिस सोफिया के पीछे पड़ जाता है और एक बार जब उसकी शॉप में कोई भी नहीं होता तो वो उसके साथ जाके फ़िज़िकल हो जाता है, जिसके बाद इन दोनों का रिलेशनशिप चालू हो जाता है। और जब शॉप में कोई भी नहीं होता तो दोनों लोग उस शॉप के अंदर काफ़ी रोमांस करते हैं, जिसके बाद कुछ टाइम बाद दोनों लोग चर्च में जाके शादी भी कर लेते हैं। जहाँ पे मिस सोफिया काफ़ी यंग लेडी होती है, मगर अंटोनियो काफ़ी बूढ़ा हो चुका होता है। मगर हम देखते हैं कि दोनों के बीच में काफ़ी अच्छा प्यार होता है और दोनों लोग काफ़ी आपस में साथ में टाइम भी स्पेंड करते हैं। मगर मिस सोफिया अंटोनियो से शादी करने के बाद भी अपना प्रोफेशन नहीं छोड़ती, वो अपनी हेयर ड्रेसर की शॉप को चालू रखती है, जहाँ पे हम देखते हैं कि अंटोनियो भी उसका काफ़ी साथ देता है और जब रात होती है तो ये लोग शटर डाउन करके आपस में काफ़ी रोमांस करते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि जब अंटोनियो सोफिया को घुमाने के लिए एक गार्डन में लेके जाता है, तब वहाँ पे एक बूढ़ा आदमी आता है, जो कि अंटोनियो से कहता है कि तुम जितना ज़्यादा बूढ़े होते जाओगे, उतना सोफिया के लिए तुम्हारे लिए प्यार कम होता जाएगा, क्योंकि एक समय के बाद सोफिया तुम्हें छोड़ के चली जाएगी। जहाँ पे अंटोनियो उस बूढ़े आदमी की बातों का कोई भी जवाब नहीं देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि दोनों लोग वापस से अपनी दुकान में आ जाते हैं और उस दिन उस एरिया का मौसम काफी खराब होता है। वहां पे काफी बारिश हो रही होती है, जिसके वजह से हम देखते हैं कि दोनों लोग फिर से आपस में काफी रोमांस करने लगते हैं और दोनों लोग उस रात काफी खुश होते हैं। मगर तभी मिस सोफिया को याद आता है कि वो अपना कीमती सामान उस गार्डन में छोड़ आई है, जहाँ पे वो अंटोनियो से कहती है कि वो अपना सामान लेने के लिए गार्डन में जा रही है। मगर अंटोनियो उसे रोकता है, वो उससे कहता है कि बाहर काफी बारिश हो रही है और तुम्हें ऐसे मौसम में बाहर नहीं जाना चाहिए। मगर मिस सोफिया उसकी बातों को नहीं सुनती है और अपने सामान को लेने के लिए गार्डन में चली जाती है। और हम देखते हैं कि जब मिस सोफिया गार्डन की तरफ जा रही होती है तो उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो एक झील में गिर जाती है और सडनली उसकी वहां पे डेथ हो जाती है, जहां पे हम अंटोनियो को देखते हैं जो कि सोफिया का इंतजार कर रहा होता है। मगर जब सुबह होती है तो उसे पता चलता है कि मिस सोफिया की डेथ हो चुकी है, जिसको सुन के अंटोनियो काफी डिप्रेस हो जाता है और वो फिर से अपनी लाइफ में अकेला हो जाता है। मगर हम देखते हैं कि वो अभी भी मिस सोफिया का इंतजार कर रहा होता है। उसे लगता है कि मिस सोफिया कभी ना कभी तो उसके पास वापस आ ही जाएगी। वो सोफिया के जाने के बाद उसकी शॉप को खुद ही चलाता है और वो अपनी लाइफ में फिर से खुश हो जाता है, जहाँ पे हम आखिरी बार अंटोनियो को फिर से फ्रेंच डांस करते हुए देखते हैं और ये सीन दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पे एंड हो जाता है। तो I hope guys आपको इस मूवी का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.